Hello friends, welcome to my channel. दोस्तों मैं Kamalesh Vishwakarma. दोस्तों आज मैं अपने इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि दोस्तों बिहार ITI से जुड़ी 9 क्वेश्चन का दोस्तों मैं आंसर देने वाला हूं अपने इस वीडियो में, जो दोस्तों आप लोग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है। ठीक है दोस्तों, इसमें दोस्तों का पहला है counselling कब से शुरू होगा, दूसरा है कितना रैंक पर कौन सा ट्रेड मिलेगा, और तीसरा है counselling में कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स लगेगा, और चौथा है counselling ऑनलाइन होगा या ऑफलाइन, और पांचवा है कौन सा कॉलेज मिलेगा, सरकारी या प्राइवेट, और दोस्तों आपका छठवां इसमें है counselling में पैसा भी देना होगा, और सातवां है कितने रैंक पर एडमिशन होगा, और आठवां है NCVT और SCVT में क्या अंतर है, और नौवां है दूसरे डिस्ट्रिक्ट में एडमिशन ले सकते हैं। तो दोस्तों इन सभी क्वेश्चन का दोस्तों मैं आंसर अपने इस वीडियो में देने वाला हूं। और दोस्तों ये सभी क्वेश्चन हमारे वीडियो में दोस्तों कमेंट आया था, जो दोस्तों मैं आप लोग को इस वीडियो के माध्यम से आपको बताने वाला हूं। तो दोस्तों मैं हर रोज़ अपने चैनल पर ऐसा ही वीडियो और अनेक जानकारी अपने चैनल पर देता रहता हूं। तो दोस्तों मेरा वीडियो सबसे पहले पाने के लिए नीचे दिए गए लाल बटन को दबाकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बगल में दिए गए bell आइकन को भी प्रेस कर दें, ताकि दोस्तों हमारे अगले वीडियो का अपडेट आपको सबसे पहले और बहुत जल्द मिलता रहे। तो दोस्तों आइए हम लोग जानते हैं। तो दोस्तों इसमें पहला है counselling कब से शुरू होगा। तो दोस्तों अभी तक इसका डेट दोस्तों नहीं आया है, लेकिन दोस्तों इसका अनुमानित किया जा रहा है कि आपका जून के लास्ट वीक और जुलाई के फर्स्ट वीक में दोस्तों आपका counselling का डेट आ जाएगा। और दोस्तों दूसरा है कितना रैंक पर कौन सा ट्रेड मिलेगा, यह भी दोस्तों आप लोग को कोई नहीं बताया होगा दोस्तों, लेकिन मैं आप लोग को बता रहा हूं दोस्तों कि आपका जितना दोस्तों रैंक रहेगा आप लोग दोस्तों उस डिस्ट्रिक्ट में दोस्तों अपने डिस्ट्रिक्ट के ITI में देखिएगा दोस्तों कि आपका कितना सीट है। अगर दोस्तों आपका सीट उस रैंक से अधिक होगा तो दोस्तों आपका वह ट्रेड मिल जाएगा और आपका एडमिशन भी उस ITI में हो जाएगा। और दोस्तों मैं इसका वीडियो भी दोस्तों बनाया हूँ, जो दोस्तों मैं बारीकी से बहुत समझाया हूँ। तो दोस्तों आप लोग उस वीडियो में जरूर देखें, आपको दोस्तों डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। और दोस्तों आपका तीसरा है counselling में कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स लगेगा। तो दोस्तों मैं इसका भी वीडियो बनाया हूँ, आप लोग दोस्तों जाकर हमारे डिस्क्रिप्शन में दोस्तों आपको लिंक मिल जाएगा, आप लोग वहाँ जाकर देख सकते हैं। लेकिन दोस्तों मैं इस वीडियो में भी आप लोग को बता रहा हूँ कि कौन कौन सा डॉक्यूमेंट्स लगेगा। तो दोस्तों आपका आय, जाति, निवास और करेक्टर सर्टिफिकेट और आपका 10th का दोस्तों मार्कशीट और एडमिट कार्ड, और दोस्तों आप लोग ITI cat का एग्जाम दिए थे उसका भी दोस्तों आपका एडमिट कार्ड लगेगा। ठीक है दोस्तों। और चौथा है counselling ऑनलाइन होगा या ऑफलाइन। तो दोस्तों आपका हर साल दोस्तों ऑफलाइन counselling होता था, लेकिन दोस्तों इस बार ऑनलाइन counselling होगा। और दोस्तों आपका पांचवा है कौन सा कॉलेज मिलेगा, सरकारी या प्राइवेट। तो दोस्तों आप लोग ITI cat का एग्ज़ाम दिए हैं तो दोस्तों आपको प्राइवेट ITI नहीं मिलेगा, आपको दोस्तों गवर्नमेंट यानी सरकारी ITI ही मिलेगा। ठीक है दोस्तों। और छठवां है counselling में पैसा भी देना होगा। तो दोस्तों पहले ऑफलाइन दोस्तों counselling होता था, इसलिए दोस्तों उसका चालान बनता था, उसका दोस्तों पैसा आपको लगता था। लेकिन दोस्तों इस बार भी हो सकता है आपका पैसा लगेगा, ठीक है दोस्तों, क्योंकि counselling के समय भी आपको पेमेंट करना होगा। लेकिन दोस्तों अभी counselling हो नहीं रहा है। जब दोस्तों आपका counselling का डेट आएगा तो दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कि इसका कितना फीस पे करना होगा आपको। और दोस्तों सातवां आपका है कितने रैंक पर एडमिशन होगा। तो दोस्तों आप लोग दोस्तों अपने डिस्ट्रिक्ट में जाकर दोस्तों आप लोग देख सकते हैं कि आपके ITI में दोस्तों कितना सीट है। अगर दोस्तों आपका सीट अधिक होगा दोस्तों आपके रैंक से तो दोस्तों आपका एडमिशन पक्का होने वाला है। और दोस्तों आपका आठवां है NCVT और SCVT में क्या अंतर होता है। तो दोस्तों NCVT और SCVT में बहुत अंतर होता है, लेकिन दोस्तों NCVT पूरे नेशनल के लिए होता है और SCVT पूरे स्टेट के लिए होता है। आप लोग दोस्तों जिस स्टेट में रहेंगे आपका दोस्तों SCVT से अगर आप ITI किए हैं तो दोस्तों आपका स्टेट में ही लगेगा आपका जॉब। अगर दोस्तों आप लोग NCVT से ITI किए हैं तो दोस्तों आपका पूरे नेशनल में आपका जॉब लग सकता है, ठीक है दोस्तों। और NCVT का फुल फॉर्म होता है national council for vocational training और SCVT का फुल फॉर्म होता है state council for vocational training. और दोस्तों आपका नौवां है दूसरे डिस्ट्रिक्ट में एडमिशन ले सकते हैं। तो दोस्तों आप लोग सोच रहे हैं कि हम जिस ज़िले में दोस्तों अपना जॉब भी कर रहे हैं और साथ ही ITI भी उसी ज़िले में कर लें, तो दोस्तों ऐसा नहीं हो पाएगा, क्योंकि दोस्तों आपका जिस ITI में दोस्तों आपका एडमिशन होगा उस ITI में दोस्तों आपको एवरी डे क्लास करना है और दोस्तों साथ ही आपका बायोमेट्रिक अटेंडेंस भी लगेगा। तो दोस्तों आपको एक भी दिन गैप दोस्तों नहीं मिलेगा, इसलिए दोस्तों आपका जिस डिस्ट्रिक्ट में दोस्तों आपका एडमिशन है उसी डिस्ट्रिक्ट में आपका एडमिशन रहेगा। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि मेरा ये वीडियो आप लोग को अच्छा लगा होगा। तो दोस्तों इसे एक लाइक कर दीजिए और इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए और इसे कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं कि ये वीडियो आपको कैसा लगा। और दोस्तों नीचे दिए गए लाल बटन को दबाकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बगल में दिए गए bell आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि दोस्तों हमारे अगले वीडियो का अपडेट्स आपको सबसे पहले और बहुत जल्द मिलता रहे। अगर दोस्तों आपको कोई भी अभी डाउट है तो दोस्तों मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं, मैं दोस्तों आपका सोल्यूशन ज़रूर करूँगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।